कि इंट के अंदर इसके डिफ्रेक्ट था यह देखो यह स्पार्कल्स वाली ग्लोस यह आपको सिर्फ पीपिएफ ही दे सकती है हमारे इंडिया के वैदर के इसाब से यह देखो स्टॉन चिप कि गाड़ी इतनी अच्छी कंडिशन में नहीं है इसकी देखो कंडिशन अपनी गाड़ी की कंपाउंडिंग पॉलिशिंग दोनों स्टैप हो चुके हैं कंप्लीट अब इसकी ग्लोस देखो कि कर दो ड़िजिए के सिंगर से बढ़ने बागों देखो कि भागों नहीं दो कर सकती है अलाट कि जिए स्टतंगों दो कि आंप हो पुलिए को आपका है जो आप सबसे घाए करेंगर गाती हैं बाँप्ट रखिए यह बाँप्ट यह बाँप्ट यह पैसे पास यह बाँछा यह बाँप्ट जा आरता है गाड़ी पर PPF हो चुक है complete recently मैंने तीन गाड़ी एक इनोवा एक आइटवन्टी और तीसरी यह थार मैं इस वीडियो में आपको पुरा शेर करूंगा यह मिरे हाथ में PPF है पहले मैं आपको बता दू PPF का जो मुझे फायदा जो होता है जो main सबसे important है वो देखो आप यह देखो लाइट की नीचे देख रहे हैं आप स्पार्कल जितने भी हैं पेंट में यह स्पार्कल सिर्फ और सिर्फ आपको खड़ी होई गाड़ी में देखने को मिलेंगे या फिर ज्यादा ज्यादा एक आद महीना पुरानी गाड़ी तब उसके बाद यह सारे स्वेल माक्स और फेड़नेस में आकर गायब हो जाते हैं जिससे हमारी ग्लोस गाड़ी की खतम हो जाती मतलब यह सी अब मैं आपको बारे में कुछ बाते हैं तो वह सबसे पहले आपको बताओं जो हमारी गाड़ी है इसकी पेंट की जो थिकने से वह होती है हमारी 110-0 के और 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 हमारी चिप्प चाइब यह बताओं इनकी थिकनेस मिलेगी आपको 125 से लेकर 200-0 तक या 180-0 जो कोबन चल र होते हैं दो टाइप की पहले होती है जो की हलकी क्वल्टी होती है दुसरी होती है ठीपी यू जो की थोड़ी क्वल्टी होती है मैं अब को क्रा आणि है प्योटर अपनी तरफ तोब टिकने कर जाए आए तो कैसे पता चलेगा तो मैंने इस ट्रिपली हैं सबसे पहले एक टीपीउ की एक टीपीएच की टीपीएच की मैं बताऊं इन दोलों में फराग भी बताऊंगो साथ-साथ इन में फराग क्या-क्या है अब यह देशे टीपीएच है कि इसको स्ट्रेच करेंगे ना तो एक स्ट्रेच तक होईगी है स्ट्रेच उसके बाद तूट जाएगी और तूटने के बाद अगर आपको मैं दिखाऊं कि इसके उपर स्ट्रेच मार्च भी आएंगे जबकि यह एक अच्छी क्वाल्टी की टीपीएच है और क्यों वो इसमें स्ट्रेंट देगो इसमें फिल भी थोड़ी इलास्टिक्स्टी है देगो स्ट्रेच हो रही है लेंगे फिर टूर जाती है यह हाइप्रीड है यह मैं बताऊंग आपको कैसे पेचाननी कैसे नहीं बताइब करते हैं टी पीव की बात अब यह की फीव है आप इसकी स्ट्रेच इबटि लेगो तो लिए नो कितने इस्टमर इस वह भापी सवनी आ फोजिशन वे लिए अब ये अभी डोगा कई गंपार और फंपीने ठूत今天的 इसक के में गवार अपने मीड दिखाता हूं सके आए नहीं कितनी इसको शत कराण कि देखो कोई श्टाच कोई श्टाच मार्क्स के निसपे निशान निया अब मैं इसको तोड़ के दिखाता हूं ऐसा नहीं पड़ती निया फटनी होती है सफ़ड़ती है यह देख़ें कि यह अब यह एक प्रीमियम क्वालिटी की पीएफ जिसमें स्ट्रेंथ पूरी है आपने खुद ने देखा इसको और टीपिएफ जो मैंने यह वल तोड़ी है पहले थोड़ी टीपिएच दूसरी तोड़ी टीपिएउ दोनों में फरत क्या गया है यह बता दूंगा आपको पैचाननी कैसे हैं दूसरे पॉइंट की बात करें टीपिएच है जो हमारी वह हमारी बहुत जल्दी येलोई शेड में आ जाती है एस कंपेर टो टीपिएउ पिली नहीं पड़ती कहने वाले लोग कहते हैं कि पीली नहीं पड़ती यह पीपिएफ अच्छी है प्राइच यह लाख रुपे की हो बस उसका टाइम प्रेट में फरक आ जाता है जहां टीपिएच एक साल में पीली पड़ती है वहीं पे आपकी टीपिएच दो साल सिल्वर गोल्ड प्लेटिन ऐसे तीन दो तीन सीरीज हर कंपनी में आपको मिलेगी उससे आप अपनी गाईड़ी की एच के हिसाब से पर्चेस कर सकते हो कि तीसरी बात यह है कि गम होती है जो गम होती है गम टीपिएच में होता है चांस की थोड़ा सा वो गम रेजिडियो कि स्क्रेच्ट और सल्माट अंगर अपने गाड़ी पर आप्लाई कर रखिए कहीं पर हमारा अकाड़ी लगती है जा कि हमकर बढ़ते हैं उसके लिए लेती है और हमारी यह वह हमारे कोई स्वाल माग्स कोई कि माइन से स्रेचिस सिर्फ माइन से जिसके बात कर रहा हूं मैं इस बात की गल्व से में दिमाख में पीप चड़ा दी तो बच आप उच नहीं बचेगा वाई जब तो दो हजार के लोग हादिया है यह ज़्यादा फ्रिक्शन प्रिक्षिंट प्रिक्षिंटा चोती है सब शीट वीट सब पढ़ जाती है चाहे आप 106 माइकरोन हो चाहे दोस्तों माइकरों जो यह भी फट नीरी थी ना यह भी उस टेप पढ़ जाती है माइनर स्क्रेच इसके लिए होती है यह बस ग्लो उसके लिए तो उसकी स्ट्रेंथ उसके कंपैरिजन में टीप्यू की साथ साथ बनेंगे नहीं का मतलब यह कि बनते तो उस पर है मैनल मैनल लेकिन वो जैसे हीट में जाती है संदैपने नों पर देखनों और उसकी वी आपको प्राइस के साप से मिलेगी कि लोग जो सेल्फ ही लोगी अपने हील करेंगी वह लाख रुपए के राउंड मिल जाएगी टीपी और जो दूप में जाके हीट गन से उसको हील करना पड़ेगा तो वह आपको सिस्टी थाउजन के राउंड मिल जाएगी एक मीडियम कार की बात करता हूं जैसे क्रेटा लेलो सबस आप यह लेखे खाओं लाजा शेया जाके वह लेकिन लाइफ में आगे जाके टी-पी-एच ढ़ती हैं गोडोरण स्वेजाएगे स्वेंट पे नहीं इन विक्कत होती है च्टा पोइंट हमारी दोनों हमें बचा लेती है घाडी को हमारे पेंट को मेरी गाड़ी में करीज़ेंगे सुझ तया जिस वह नहीं पता क्या होते हैं जैसे घाड़ी चलती है पत्तरा के लग जाते है उन चीजों से दोनों बचा लेती है बस उसके लिए भाप पिजो मेंटर करती है वह उट यह कि इसका मतलब यह साथ पॉइंट यह इसका मतलब यह नहीं कि आप पेंशन फ्री होगे हो थोड़ी बहुत प्रकुशन इसकी सेटी तबी रखनी ही पड़ेगी आपको जैसे कि गंदा कपड़ा नी मानना कमा क्रीन Scrum जब इसके ओपर डस्तर ना हो कमो बहुत रियर बहुत लाइट दस्तों तमयूजन फ्रीम लेकिन पेंट की ओवराल होती है लेकिन पेंट के कंपेर इसन में तो बहुत जादा अगर पेंट की होती है 100% खराब जैसे हम कपड़ा मारते हैं तो इसकी 10% बास इतने 90% उससे मेंटेनेंस पेंट की कंपेरिजन में 90% मेंटेनेंस इसका कम है लेकिन फिल्पी आपको एक स्प्रे कोटिंग रहनी पड़ेगे अपने पास जिससे के आप स्प्रे करके आप गारी को प्रटेक्ट करके रख सको है अब मैं आपको बताता हूं कि आप एक अच्छी पीपीएफ कैसे चक्क करोगे अब मैं अपको अपना एक्स्पीरियंस देता हूं जो कुछ सालों में बेरको पीपीएफ का काम करते हुए जो मुझे फील हुआ है और जिसकी नोली श्याद आपको भी होनी चीए पीप क्योंकि यारी छोटी मोटी करने में तो मैं आपको बता दू कि आप नॉर्मल पीपीएफ को दो या जैसे आपको चूज करनी कि दो कहीं भी आप जा रहे हो दो तें डीटेलिंग शोड़ियो सेंपल लाओ चेक करो तो खुद चेक कर सकते हो कि कैसे कौन सी पीपीएफ जादा बैटा रहे है सबसे पहल कर देखो दो लगें करके देखो तो आपको पता जल जाएगा इसकी क्लियर पी जादा होगी उसकी। बिलोस भी होगी को रहे हिगा मेहें चेज of कीव एक जाप आप नहीं कि यह चीज़ आपको मेंसुस्स तभी हो पाएगी जब आपके हाथ में दो पिपेफ होगी अगर सिंगल से इसको पेचाना सकते हूं कि समय जादा है यह ठीक है लेकिन दोनुह कर सकते हो तीसरा आप सब्सक्रीब कर सकति हो जो मैंने देखा है जो बड़िया टीप ना उनकी गम में की ती पर नहीं होती और जो थोड़ी सब्सक्राइब होगया है और चोहता जो बताओ इसकी स्ट्रेच विल्टी वह दिखा दीए जितनी स्ट्रेचेबल जादा होगी न उतनी वह पीपीएफ अच्छी होगी तो पीपीएफ लेने के बाद तीसर पंट आयरन ब्रुष आता है कि मैं दिखाता हूं आपको मेरे अफलाल ब्रुष पतनी कहां पड़ा हूँ है मेरे को मिलनी रहा लेकिन मैं आपको बता दू पहले आपने किसी हार सर्फेस पर लगा लेनी है से एपलाई कर लेनी है दोनों उसके बाद कोई भी ऐसी चीज़ लेनी है साब चीज़ सेम पेंटरल से इसके उपर निशान मा आने हैं उसके बाद निशान देख रहे हैं आपको यह माइनस माइनस से निशान आया है जैसे ऐसे किसी शाब चीज़ से मार के देखना है जिस पीपे निशान कम आएंगे और अजर नहीं आते निशान तो वह तो टॉप नोच पीपीफ हो गई वह लात रुपे के राउंड जाएगी जाएगी आपकी और जिस पे निशान आते हैं वह थोड़ी सी लोक्वाल्टी की पीप है तो यह सारी चीज़े हैं जो मेंटर करती है एक सबसे में इंपोर्टे पीपिएच और टीपीउ में फरक देखने का वह मैं भूल गया बताना दुवारा से इसको मैं बता रहा हूं आपको पूइंट तो आपको क्या करना पीपीफ को जला लेना है कि थोड़ी सी जलानी है और उसके बाद यह देख रहे हो अगर आपकी येलो या ब्राउन शेड में आती है जलने के बाद तो वह तो आपकी टीपी यू है और अगर यह ब्लैक होती है तो वह टीपी एच्च है और उसमें स्मोक भी ज़्यादा मिलता है एस कंपेर टीपी यू छोटी सी बात थी येलो ये जलने के येलो या ब्राउन ब्लैक नहीं होती है यह वी एक चीज नोटिस करने वाली है अब मैंने आपको यह सारी चीजे इसलिए बताई है क्योंकि मार्किट में जो क्रीमियम क्वालिटी की ब्रैंडिड है वैसे आपको इसा चीजे चेक करने के जोर्ट तब पड़ती है जब आप का बजट इशू टाइट हो आपको सेलेक्शन करना पड़े कि भाई मैं कौन सी पीप लूँ क्योंकि बहुत सी इंपोर्ट होके आती है हमारे इंडिया में और इसके बाद कि इसके बाद इन पे ऐसे पेंट कर दे जाते हैं इसके यह देखो यह सेम यह प्रीमियम प्रेंट करा हुआ है वह चीज आप अब मैं इसको सेल कर रहा हूं तो फिर यार कोई कस्टमर सोचेगा कि भाई 50 खर्च कर रहा हूं को ब्रैंड नहीं है लेकिन वहीं इंपोर्ट होने के बाद जब उसके उपर नाम हमारे 70% इंडिया में यही चलती है और उसके उपर यह नहीं पर आके उनका नाम करन कर दिया जाता है और फिर वहीं ब्रैंड बनके बिच्च जाती है बाद की आपको इन सब बजट है तो आपको इस अब चीज़े देखने के जौर्थ है अगर आपका बजट सही है तो भाई मैं तीन ब्रैंड कर रहा हूं आंस बंद करके वह कर लगे हर टीपी यू के अंदर आपको आपके प्राइस के हिसाब से मिल जाएगा लाइट के हिसाब से सत्तर अजार भी मिलेगी एक लाग लग मिलेगी सब्सक्राइब बजट सही है तो पांसाल साथ वाली करानी वह कराओ तो तीन ब्रैंड बतारों पहले गरवारे दूसरी एक्सपल और टीसरी है आपकी लुमार तो इन तीनों ब्रैंड में से आप कोई से वी करा सकते हो तो अपने को नौलिज थी जोगी तो मैंने तो भाई यह इंपोर्ट का माल है सीधी सीधी क्लियर बाद बतावें आपको इंपोर्ट का माल है इसमें आपको क्वालिटी आपने अपने नम रख रख रखी हैं लोगों ने जैसे इंपोर्ट कराया ओम माल को उसके बाद अपने नाम से सेल कर रही है उसको बहुत से इमाग में एक बात आगी मुकि नूरेखी है क्या मिलनी हुँ पेंट रिमूव करने का क्या रहेगा वाई पेंट रिमूव का ऐसा है पेंट रिमूव का मुझे नहीं लगता कोई डिटेलर देगा गाड़ी अगर थोड़ा सा उसने लिया होगा तो अपने उपर लेकर नहीं दे सकता क्योंकि कुछ बात समझा नहीं होती है वारी अब मैं वह आपको दिखाता हूं कि इस देखो मेरे पेंट में डिफेक्ट है कि सटे आजब आए देखर ग्राइब के अंदर इसके डिफेक्ट था चलो कोई नहीं मैं आपको एक डिफेक्ट और विखाता हूं बहुत मेजर यह देखो आप यहां डिफ्रेंट के बाद जो जोन के बाद दिफ्रेंट के बाद यह पर पेंट के ना यह तो ठीक है और इस वाले एरिये में पेंट ही नहीं हुआ पड़ा है यहां से उस बाद और बीच बाद ले управ Anda को नीच वाले रिए इसके अंदर तो वाई यह आजकल के पेंट में इतना वड़ा डिफेक्ट आ जाते हैं दूसरी बात एक मैंने अपनी खुद ने देखी है जो मैं बताओं एक भाई ने जेड़ लाख रुपए की स्कॉर्प यूएंड पर बढ़िया छह महीने बाद भाई के स्क्रेश लग ग एक दोर से क्या हुआ उसका पेंट रिमूव हो गया अब वह भाई कहता है कि यार मेरा पेंट क्यों रिमूव हुआ उसने मुझसे पूछा मैंने ऐसा हो तो नहीं सकता ते ली पीप मुझे पता कौन सी चड़ी है तो तो एक बार उसको फोटुस बेज मेरे को उसने कई और कर आई थी तो उसने मुझे फोटू मैं देखा उसके अंदर ब्राउन ब्राउन कलर के डौर के अंदर स्पोर्ट थे तो वह पीछे से ही ढंग से स्टिक नहीं था कुछ मैटल में दिख करती है जिस वज़े से पेंट की बॉन अच्छा नहीं था अब इस वज़े से पेंट पेंट के साथ इसके आ गया यह कोई बड़ा इसच्व नहीं है जिम्यवारी नहीं उत्रेगा तो यह चीज कुछ डिटेलर इस्थी सी गरंटी ले लेते हैं और कुछ एक्सपीरियंस जो होते हैं वह क्लियर जो मैंने आपको बताई है यह बात बता रहें अगर डिटेलिंग की कि दुनिया वर के प्रड़क्ट का मैं रिव्यू करता हूं जो उनसा प्रड़क्ट कोगे मैं खुद रिव्यू कर दूंगा पर एक सर्त है मैंने एक चीज़ देखि हैं जिसका जिसके तो मार्केट में कोई परशेश दो चार लोगों ने कर रहा होगा उसकी रेटिंग भी देखता हूं तो फिर ऐसे प्रड़क्ट यार मत बेजे करो रिव्यू करने के लिए क्योंकि समझो मेरा भी चार्ज ही लगता यूट्यूब से मेरे को कोई पैसा नह अब भाई अगर किसी की गाड़ी की रिपेंट है एक गाड़ी में रिपेंट भी करिए मैं सारे आब आपको बाते वह बता रहा हूं बिल्कुल क्लियर क्लियर जो मैंने फील कर रखी है जो हमारी पीपेफ है और जो हमारे चड़ाने वाला उब्जेक्ट है बंपर है कुछ कुछ भी है वह है 3D अब इसको यहां से लेना है इस पर वैसे चड़ने नहीं है मैं एक स्याज का बता रहा हूं स्याज पर में साथ हुआ दा केस यहां से चड़ानी है अंदर टक करनी है तो इसमें तो राउंड कम है उसमें राउंड जाता था तो कई बार पीपेफ उतार कराओ अगर एक का दो पैनल है कराने का यह नहीं कि मत करा वाई अगर आप द्वारा से उसको तरवा के फिर से रिपेंट करा सकते हैं तो कोई शुनिए बिल्कुल कराओ पीपेफ से अच्छी चीज मैंने डिटेलिंग नाइन में देखी नहीं है पर इसके मजे तो बहुत ह लेकिन अगर यह आपको रिस्क दे दे पेंट उतार दे गाड़ी का जिसके चांस रहते हैं मैंने अपनी गाड़ी पर लगाई है चाहे मैं पांच लाख रुफे की पीपेफ लगाता तब भी मैं दस पर पांच परसेंट अपने माइन में यह लेके चलता कि भाई पेंट का कोई वरोसा नहीं है रिसेंटली कल कुछ दिन पहले मैंने स्कोडा करी थी मैंने स्कोडा के पेंट में डिफेक्ट देख लिया यार अगर कहोगे तो शोट में डाल दूँगा एक इतना बड़ा पैटरन था फैडगा बॉनट का सारे पेंट के इंदर क्रैकिंग के निशान है तो वह सोचें कि बढ़े चार हजार का मेरा पीपैर कापएंट है और चार हजार रुपए का कि शारे जार के यह मारे एक गेट कि ऐपने और चाहर जार बोमे तो मैं पर ऐसकता हूं इसका मतलब तो मेरा अगर अचार में तो में रुचा आने की जगह कर कि को इंच सकते हो kuruity पर सकते का सब्सक्राइब करने च supervision कर सकते हो कि यह पर दिख MICHAEL कहा क सब्सक्राइब हुए यह स्पारकल रख गते हैं यह यह आप कहीं से बी कभी भी भी फिना और प्प्राइब के नहीं रा क्योंकि वह हमारी इंडिया का ना उसमें बहुत ज्यादा रहता हैं लाइश भी है थूप भी है सब धूल वी तो नहीं कर सकते तो उसको करके मैं भी बात कह रहा हूं यह चीज आपको यह देखो यह स्पार्कल्स वाली ग्लोस यह आपको सिर्फ पीपीफ ही दे सकती है हमारे इंडिया के वेदर के साफ से टॉप ब्रैंड मैं तीन बता दिया आपको अपने नजर के अपने एक्सपीरेंस के घरवारे एक हाँ अब जो बात मैंने आप को एक बता दिया ना यह इंपोर्टेड माल होता है चैना श काफी चाइन से भी आता है सका यहाँ मन नाम नहीं हुंस प्छलना प्रेट्ट्ट बिखाना चक्क्रणर नहीं 000 अपको आपको करानी है तो आप फिलकुल बस तीन बाते में आपको बता रहा हूं कि अच्टॉन चिप दिखाओं मैं आपको देखो कि अच्टॉन चिप है एक बोनट पे श्टॉन चप मेरा यह देखो यह देखो यह तो कुछ और गिरा हुआ है यह देखो stone chip तो भाई stone chip से बचना हो तो गाड़ी के लिए है गाड़ी पे swell marks ना बनने हो तो आपके लिए PPF है minor scratches है major scratches के लिए कोई PPF नहीं है गाड़ी हलकी सी थोड़ी सी कहीं से जादा touch हो जाएगी वह वहीं से आपकी PPF फट जाएगी यह सब दिखाने वाली बात होती है कि भाई यह हमने PPF कर दी थी आम उतार रहे हैं यह बच गई भाई वो चीज दिखाई वही जाती है सीदी सी बात है कोई हर कोई दिखा रहा है जो है मैं आपको बता हूँ अपना experience मेरी दो गाड़ियों में इसे दिक्कत आई थी एक का बंपर पटा था PPF फट गई दूसरी थी डिगगी में भी डेंट था तो डिगगी उन्होंने फार दी थी सारी PPF बाकि में बहुता है जहां तक है मैंने अपने PPF का जतना experience था कुछ अच्छी बाते थी कुछ मुझे पता है कुछ बुते बुरी है ये बाते बताने के नहीं होती जैसे मैंने आपको बताया है यार जो चीज 60-60-60-50-50-000 के रोल आ रहे हैं ठीक है जी एक बात क्लियर बहुत सुनो 60-60-50-50-000 के रोल आ रहे हैं 80-90-90-90-000 के आ रहे हैं तो भाई वो बन्दे 40-40-50-000 वे खूब मार्केट में PPF होती है मुझे खूब कहते हैं क्स्ट्मर कि भाई PPF हो रही है लेकिन काम करो अच्छी PPF ही मिल जाती है लेकिन बता के गर हो गई कि यह चीज मिल पास है यह नहीं है बहुत से लोग क्या करते हैं लो जी इसकी कोई गरवार है मैं चड़ा दू इसको और बोल दू भी गरवार है तो उस चीज का कोई फायदा नहीं है जो बात थी मैंने आपको सारी क्लियर लग दिया और कैसे इसके स्टेप बास्टेप मैंने काम करें कैसे कैसे इसकी वह हुई है डिटेलिंग हुई है और फिर उसके बाद कैसे कैसे पीपेफ एपलाई हुई है क्या क्या हुआ है तीनों गाडियों का मैंने डाल दिया आप भाई चेक कर सकते हो किस-kis तरीके से क्या-क्या प्रोसेस होता है सबसे जो हुमारा पहला काम है वह है इनको रिमूव करना जितने पूरी गाड़ी में लग रहे हैं सब को रिमूव करना बढ़ेगा ये उत्रेंगे और पीपिफ के उपड़ेंगे आपको रिमूव करके दिखाता हूं मैं ब दो का? भो जगया अब हीट गन से इसको एक बार हीट करके और इसको रिमूव कर लेंगे और उसके बाद फिरिस्की करेंगे रबेंग जितने भी अपने एम्बलम थे सारे रिमूव कर लिए अपने और जो गम रहे थी वह भी रिमूव हो गई है अपना नेक्स टेप है ना वहीं देखना गाड़ी में रबिंग कंपाउंडिंग की जुर्थ है या नहीं है या खाली पॉलिशिंग से काम चल जाएगा या दोनों स्टेप करने पड़ेंगे अब फिलाल में आपको इस गाड़ वाइट दिख रहे हैं चोटे चोटे वाइट वाइट ऌट है जो एbones एक इस गाड़ी के साथ क्या हुआ है काहीं पर पेंट चल रहता होगा चाहा ही गाड़ी पर चल रहता चाहा किसी पर चल रहता उसकी जो सब्सक्राब श्रसीना इस गौब उप और के गरिए वाइट ब पूरी गाडी के उपर है तो पहले हमें ये डोट अटाने पड़ेंगे उसके बाद हम रभींग कमपाउंड करेंगे यह वह एड़ी आ इस पर देखो इस पर वाइट वाइट डोट नहीं है कि यह देखो कि इस साइड नहीं है अभी कंपाउंड की वज़े से ग्लोस कम लग रही है इसकी वाशिंग होईगी उसके बाद डिसाइड करेंगे पिस सैकिंड स्टैप पोलिशिंग का करना है या नहीं करना बागे चांस हिसा करेंगे क्योंकि गाड़ी इतनी अच्छी कंड अगर पीप किसी को चड़वानी है ना अगर उस पर रभिंग कंपाउंडिंग से खर्चा बचाना चाहते हो कि आपका सीधी पीप चड़ए तो कोशिच यह करो जब तक आपने गाड़ी लेर खिया 10-15-20 दिन तक उस पे आपको कपड़ा नहीं मानना गाड़ी के ओपर और और इन सब चीजों से बचानी है जैसे पेंट गिरा पड़ा है अब बताता हूं इसको पेंट कैसे अटाएगा पहले करेंगे सेंडिंग और सेग्ड स्टैप इसका करेंगे रभिंगम बावनिंग मैं छोटा सा आपको एक इरिये करके दिखाता हूं पूरी गाड़ी तो न हाँ हाँ हुआ है यहाँ देख्वा अब सारे पेंट के वाइट स्पोर्ट है ना जितने ही सब हट चुके यह डलनेस में आ चुका है अभी इसकी जब कंपाउंडिंग करेंगे तो शाइनिंग आ जाएगा यहां पेंट के स्पोर्ट्स देगों कितने जाता है यह अपना करा हुआ एरिया एक बार में छोटा पाट आपको इसकी हलकी से लाइट रबिंग करके दिखाएँ उन्याएगा यहां हमारी हो इसक्षेन करके दिखाएँ तो फिर सीधा मैं आपको पूरी गाड़ी कंपाउंडिंग के बाद दिखाऊँगा और एक बात और मैं ब अगर आपके नई गाडी है तो आपका एक बळिया देखो है जिसी यह है जीरो वन टू फाइव यह कट 10 नहीं तो यह 8 9 7 जितना कम होता जाएगा उतनी जितनी गाड़ी नहीं है कंडीशन में होगी आपकी उस इसाप से यह कट यूज करा जाएगा जी देखो हुआ जीरो टुट एण एक सिक्टोलाथ इसकी फोर्टेन आता है तो हर कंपनी का अपना अबना हिसाब है तो लाइट कर सब्सक्राइब को छोटा से शोर्ट कर पॉल इस मार दे एक बार इस पर अब गरते हैं एक बार इसकी क्लीन और फिर दिखाता हम रिजल्ट अब यह देखो यह एरिया है ना जो यह एरिया इस पर अब अब देखो इसकी ग्लोज बस यह इसका पहले था यह यह स्पोर्ट्स वाइट स्पोर्ट्स और यह अपना रबिंग करने के बाद कंपाउंडिंग करने के बाद इसमें इतने फिनिशिंग दीख नहीं रही लेकिन बहुत बड़िया फिनिशिंग आई एक दम प्रीमियम यह जितने भी स्पोर्ट्स है ना यह उपर के यह उपर है यह वहट गया थोड़ी बहुत डश्ट के करण लेकिन फिनिशिंग बहुत अच्छी आई इसकी अब इस एरिये में हमने सेंडिंग मार रखी है और यह फाइनल है इसके उपर एक बर पोलिशिंग और करेंगे यह मारा आई थी गाड़ी हमारे पाई से यहां पर हमने सेंडिंग करके इसके पेंट के जो मार्क से वह उट आए और यहां पर कंपाउंड करिए अजरिये मेर यह बरनी अबी खम मार्क से प़े करिमक इस नहीं पर क्या गईखें और भाई शर ड़ाعँ फीडिक सब्समें तो शर गया करेंगे करनास्पला कि मैंक घłęसिका बप मार्दाँ आंजरिये ट्रास हो यह किलो में, नहीं को किले टो ुछ के जाई जगा है तो वाई अपनी घाड़ी की compounding polishing दोनों स्टेप हो चुके हैं complete अब इसकी ग्लोज देखो अब बिल्कुल मिरर एफेक्ट है एक दो अब हो गई रात अब तो कुछ नहीं करेंगे कल इसके हैंडल खोलेंगे और यह बीडिंग उतारेंगे के उपर की और हैंडल यह अंदर से इसको हटाने के बाद खोलेंगे किसी घाड़ी में पीडियम चलती है तो बीडिंग होती है ना पीडिंग आ निचे टक करनी पड़ती ताकि वह असानी से उत्रें नहीं और नीचे की साइड यहीं से कट हो जाएगी तो में जो मारकल काम रह रह रहा है बीडिंग खोलने का और हैंडल खोलने का और उसके बाद अपनी प्लिकेशन चाल हुएगी बाकि जैसे जैस होगा आपको बताऊंगा एक यह हुई है क्ष़ारा यह बताऊंगा झाल रहा है'll गब। पन्यवा खाथ से कते हम काल नहीस काल हλιब एका सकते हम स TUा खाञ भयीश कमिले के लोरे कर सकता... जहलों उसितलिगागा शबड़ीो निए्ितलिगागा... कालों साइमने लोरे लोरे की तहीं, काला만 पले हैा, जया है Ulistका 초ी देलिए को ज cervी, है थे लोग सुनों हुआईने चैसे हैं वैसे लग ये इसे एक की बाना नियुके हुआ ये रही तो दी हाओ धो क्या चैना पिरे को ये पिरे लोग मों चाशीक क्दाए में जो नान पड़ीइगी जो डोगान उपे जोड़ाए फ़कर अंदर की साथ है है? अंदर की साफ आ फाज जी कर दो तर्म नी खोड़ी जी पहले सो लोगों सी निकालने पड़ीने आजय से वहां में लोगों कर ना एंट भी और अस जो विह बने खाल प्थो Hai हम जाओ ठोड़ा करा कि जितनी खींत अ करा तमतिकर की Question कि मारी कीकर की T इनको कान्सी है शर्बराई ублиला चुर्पर और को टायंसे काल साई जाए हैर जोड़ा कर श्लिथ हुड़ा काल। cha Produk लगा में आशेग 6 ते नहीं डूला खुछ यह प्लाओ कर दियो चाईगाओ लो अप्लाओ को अप्लाओ जड़िट लागे को लग श्लाओ कि आशेगा लाद चुहाओ अप्राइब जाए भान के प्लीट राष्जाम नियुक्षी बॉर्न कवर। त्प्राइब भी जैडियना जाएब भी एदिनला है। बड़ना थे जाएब पार सब्सक्राइब है। अर्फजना, झाएब झाला थे प्लीट की किर और और प्राइब है। रेशाल, उसपर अवादा रहा है? का दुरू, का है? पादाबी छेट रोड़ा, स्परेड रोड़ा जाबले, अबड़ा गाएं जाब ठेरा आवड़ा इसे मिट्टी ओलेंगे, मिट्टी ओलेंगे वड़ा पड़िया पूलेंगे टें हैं कर पया अजए दो कि यöhजा कि रख़ुऊंचे आफ़ सूखमायों! यह बंदार हरस्प.' यह समया दम उख़ुकर बह्तिएु कि उभ central belle दe कि एलती है अलती है पूंचे कोने मैं ते दितने मापन कूए बाले लुट झाल झाल गहांगे छैना, प्राफ नहांगे कि भीज़ वीज़ जहाई प्राफ बायवागा की ऑीज़ है, प्रिज़ की ऑ zidra प्राफ मिलेदी मुट्राफ बाया के ऐी जब हो जीज़ कि हो गुझने गषे हो नहाई कि अry आड़े हो इंदिती से शोड़े हैं सीज़ कर दो पिज़ मे स섯 की बड़ATION छोओे कि की लूडम quarter य्याज़ का पाल अग का का यंड़ कि नहीं ग capita हैरा न लोक को बटंग loaf सिर है नहीं है कग बातलो बातलो को बातलो को फिए घ्क हुआ है कि जच बातलो को कि अगया लग पातलो के अपनलो हुआ है लाजब दिलाग पर देखा लाजब दिलाग पर देखा लाजब दो लाजब देखा भीक्व। Ang झाल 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 तो बाई इस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब और वाले से किसी से भी जो थोड़ा बहुत मशीन चलाना जानता हो यह रबिंग पॉलिशिंग की वह करदेगा आपको गाड़ी को मेंटेन रख सकते हो बिल्कुल ब्रैंड रख सकते हो बिना किसी पैसे खर्च करें और लाइट कलार किसी का है तो भाई उसको भाई को एक बार को है यार बहुत सारी चीज़ें है कि मैंते हैं नेक्स्ट वीडियो भाई आज की वीडियो में इतना ही बाकी बताना कमेंट्स में बाई काड़ी कैसी लगी वाई कि अब पुरी लोग को दिखा दूए आपको कर दो भाई आपको